जहाँ मीडिया में आजकल ये चर्चा जोर शोर से चल रही है कि युवा हिजाब पहने या भगवा, मानो कि यही मुद्दा देश को विश्व गुरु बना देगा। वहीं दूसरी ओर कुछ युवा ऐसे भी हैं जो सेना में भर्ती होकर देश के लिए जान न्यौछावर कर देना चाहते हैं, लेकिन इनकी सुध ना तो सरकार को है ना विपक्ष को। इन युवाओं के पसीने में वोट बैंक की खुशबू जो किसी को नजर नहीं आ रही। शायद यही वजह है कि देश में सेना भर्ती का इंतजार कर रहे ऐसे लाखों युवाओं की सुध लेने वाला कोई नहीं है। DB Live की टीम ने चंबल क्षेत्र के ऐसे ही युवाओं से जब चर्चा की तो क्या कुछ सामने आया, देखिए इस रिपोर्ट में।
सूरज निकलने से पहले ही ये युवा मैदान में जी तोड़ मेहनत करते हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये युवा अपनी आँखों में देश सेवा का सपना सजोए सेना भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन लगातार आई कोरोना लहरों और हमारे लचर सिस्टम की वजह से भर्ती रैली बंद है और ये युवा हताश हैं। लेकिन प्रैक्टिस के बाद ये युवा जब सूरज की किरणें देखते हैं तो फिर से उम्मीद करते हैं कि सरकार इनकी भी सुध लेगी। देश की सुरक्षा केवल तकनीक व हथियारों से नहीं बल्कि ऐसे जांबाज युवाओं से होती है जो देश की सेवा के लिए मर मिटने का जुनून लेकर जीते हैं। ऐसे ही हजारों युवा सालों से सेना में भर्ती का सपना देख रहे हैं। इनमें से कई तो ओवर एज होकर हताशा का जीवन जी रहे हैं, तो कुछ अभी ये उम्मीद लगाए दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि उन्हें जल्द ही देश की सेवा का मौका मिलेगा।
ग्वालियर एआरओ की बात करूँ तो वह 2019 की भर्ती थी और उसके बाद में जो है पूरा 2020 निकल गया खाली और ये युवा जो है तैयारी करते रहे और उसके बाद में जो है पूरा 2021 खाली निकल गया, लेकिन फिर भी भर्ती नहीं आई और तैयारी करते रहे। और 2021 में एक Indian Army की तरफ से नोटिस जारी किया जाता है जिसमें जो है सभी की भर्ती को लेकर जो है डेटें दे दी जाती हैं और Indian Army की जो है भर्ती सितंबर में करानी थी, लेकिन जो है सितंबर में भी भर्ती नहीं हुई और ये सभी युवा जो है फिर भी तैयारी करते रहे और इस प्रकार से जो है 2022 आ गया, लेकिन इन युवाओं को अभी भी जो है एक भी रैली भर्ती देखने के लिए नहीं मिल पाई है।
प्रैक्टिस हो रही है लेकिन कोई भी वैकेंसी नहीं है, तो हमारी पूरी मेहनत बेकार जा रही है। तो मेरा गवर्नमेंट से बस इतना ही मतलब रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द कोई वैकेंसी निकालें जिससे हम लोग अपनी आगे अपना कर सकें तैयार, मतलब आगे जॉब में जा सकें और अपने देश के लिए कुछ कर सकें।
वो चार बजे खड़े होकर ग्राउंड में आते हैं और अपनी दम दिखाते हैं और रेगुलर तैयारी कर रहे हैं। युवा दो तीन साल से रेगुलर तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन इनको भर्ती न देखने की वजह से यह बहुत ज़्यादा हताश है। और काफ़ी युवा, मैं कम से कम पाँच सौ से सात सौ के बीच में बच्चों को ट्रेंड करता था यहाँ पे आर्मी का। आज मेरे पास मुश्किल से मुश्किल सौ बच्चे हैं, क्योंकि सारे बच्चे यही उम्मीद उनकी टूट चुकी है कि भर्ती नहीं हो रही, नहीं हो रही है, तो घर वापस चले गए।
आंकड़े उठाकर देखें तो देश में जब भी सेना भर्ती रैली होती है तो चंबल के युवा इसमें शामिल होने के लिए सबसे आगे रहते हैं।
इस अंचल का ऐसा कोई गांव नहीं है जिसके युवा सेना में ना हो। सेना में सवा लाख पद खाली हैं, लेकिन साल दर साल रैलियों की संख्या घटती जा रही है। अब ये युवा सरकार से जल्द ही भर्ती रैली निकालने के साथ ही आयु सीमा में छूट देने की मांग कर रहे हैं। देश में भर्ती रैली के साल दर साल आंकड़े भी हकीकत बयां कर रहे हैं। सन 2015 से 16 में 127 रैली हुई, सन 2016 से 17 में 102 रैली हुई, सन 2017 से 18 में 106 हुई, सन 2018 से 19 में बानवे रैलियां हुई, सन 2019 से 20 में पिचानवे रैलियां हुई, वहीं सन 2020 से 21 में मात्र चार रैलियां हुई। ग्वालियर से गजेंद्र इंगले की रिपोर्ट।